तो गाइस आज के वीडियो में हम कंपेयर करेंगे On Indian manufactured versus On foreign manufactured. दोनों की लैब टेस्ट रिपोर्ट भी कराया हूं जो कि वीडियो के एंड में कवर करूंगा। फिलहाल आप इतना जानें कि ये जो चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास, I hope आप लोगों को दिख रहा होगा, ये इंडिया में बना है और ये जो ऑन का चॉकलेट पीनट बटर फ्लेवर है ये यूएस का बना हुआ है। तो देखिए कुछ चीज़ें आप लोगों को सबसे पहले बता दूं। देखिए ON GOLD STANDARD जो है ना, उन्होंने इंडिया में अब जो है इंडियन मार्केट के लिए अब अपना मैन्युफैक्चरिंग आउटसोर्स कर दिया है तिरुपति वेलनेस एलएलपी नाम की एक कंपनी को। और ऑन के सिर्फ तीन ही फ्लेवर्स हैं जो कि इंडिया में बनते हैं। एक है डबल रिच चॉकलेट जो कि मेरे पास है, दूसरा है वेनिला और तीसरा है कुकीज़ एंड क्रीम। बाकी जितने भी फ्लेवर्स हैं वो बाहर ही बनते हैं। इसीलिए जो चॉकलेट पीनट बटर वाला डब्बा मेरे पास यहाँ पे है ये यूएस का बना हुआ है, ठीक है। तो मैंने कहा ये चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ। ऑन एज अ कंपनी के इंट्रोडक्शन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो वो मैं ऑलरेडी अपने ऑन के वीडियो में कवर कर चुका हूँ, ऑन पार्ट वन और ऑन पार्ट टू। ये रिव्यू मैंने जो पहले वाला था ये मैंने तब बनाया था जब ऑन एक्चुअल में इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं होता था। तो ऑन एज अ कंपनी के बारे में अगर आपको जानना है तो आप वो वीडियो चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने लिंक डाल दी है। हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दोनों ही चॉकलेट पीनट बटर और double rich chocolate On Gold Standard के इंग्रेडिएंट्स में क्या-क्या फ़र्क है। तो देखिए अगर आप दोनों का इंग्रेडिएंट्स मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो दोनों के इंग्रेडिएंट्स में जो है प्रोटीन ब्लेंड है। आप लोगों को बता दूं कि कोई भी फ्लेवर आप ON GOLD STANDARD का ले लीजिए, इसमें प्रोटीन ब्लेंड आपको मिलेगा। प्रोटीन ब्लेंड में क्या मिलेगा? Whey protein isolate, whey protein concentrate और Whey Protein हाइड्रोलाइज। अभी जो प्राइमरी सोर्स है, मतलब जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया गया है वो है Whey Protein आइसोलेट, ठीक है। आ, बाकी अगर आप इंग्रेडिएंट्स में देखेंगे तो डबल रिच चॉकलेट और चॉकलेट पीनट बटर के इंग्रेडिएंट्स में जो फ़र्क है वो फ्लेवरिंग में किया गया है। तो बेसिकली डबल रिच चॉकलेट जो है उसका इंग्रेडिएंट काफ़ी नीट है, काफ़ी क्लीन है। हालांकि जो चॉकलेट पीनट बटर का इंग्रेडिएंट है उसमें माल्टोडेक्सट्रिन और रिफाइंड वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल किया गया है ताकि फ्लेवर को और भी निहारा जा सके, और भी निखारा जा सके, और भी आपको अच्छा लगे। तो डबल रिच चॉकलेट का इंग्रेडिएंट मैं बोलूँगा to be on the neat side है। इमल्सीफायर इन लोगों ने मेंशन किया हुआ है I N S three double two जो कि है soy lecithin. Soy lecithin soy protein नहीं है, ये सिर्फ मिक्सेबिलिटी के लिए काम आता है। तो लेसिथिन डिस्क्लोज्ड है जो कि मोस्ट ऑफ द ब्रांड्स नहीं करते हैं, तो वो चीज़ एक अच्छी है। कवर करते हैं दोनों के न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में भी। तो देखिए जो डबल रिच चॉकलेट है ऑन का, वो आपको ऑफर करता है 79% प्रोटीन, मतलब इसकी जो सर्विंग साइज है वो 30.4 ग्राम्स की है, जिसमें कंपनी आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन ऑफर करता है। वहीं आप चॉकलेट पीनट बटर की अगर प्रोटीन परसेंटेज देखेंगे तो उसमें जो है प्रोटीन परसेंटेज कम है, 73% है। और ऐसा इसलिए क्योंकि उसकी सर्विंग साइज बढ़ा दी गई है। डबल रिच चॉकलेट की 30.4 ग्राम्स की सर्विंग साइज है, इसकी 33 ग्राम्स की सर्विंग साइज है और प्रोटीन दोनों में ही सेम है 24 ग्राम्स। इसलिए चॉकलेट पीनट बटर आपको थोड़ा सा कम प्रोटीन परसेंटेज ऑफर करता है। कार्बोहाइड्रेट जो है डबल रिच चॉकलेट में 3 ग्राम्स है, चॉकलेट पीनट बटर में 5 ग्राम्स है और फैट दोनों में लगभग एक ग्राम है। चॉकलेट पीनट बटर में डेढ़ ग्राम है और डबल रिच चॉकलेट में एक ग्राम है। तो गाइस ये हमने न्यूट्रिशनल फैक्ट्स और इंग्रेडिएंट्स को कंपेयर कर लिया है। अमीनो एसिड प्रोफाइल की बात करें तो देखिए ऑन अपने यूएस वाले वेबसाइट में जो इनका एफएक्यू सेक्शन है वहाँ पर डिस्क्लोज करता है अमीनो एसिड प्रोफाइल, अपने वेनिला फ्लेवर की डिस्क्लोज करता है, सिर्फ एक ही फ्लेवर के डिस्क्लोज करता है, वेनिला फ्लेवर की। आप लोगों को मेरे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में अगर मैं बात करूं तो देखिए मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें साफ-साफ ये कवर किया था कि ऑन का गोल्ड स्टैंडर्ड का प्राइमरी सोर्स है Whey Protein आइसोलेट, और ये लोग फिल्ट्रेशन मेथड कहीं भी डिस्क्लोज नहीं करते। पर इन्होंने बहुत ही चालाकी से अपनी वेबसाइट में कोने में एफएक्यू के सेक्शन में मेंशन कर रखा है कि ये लोग केमिकल मेथड यानी कि आयन एक्सचेंज वाला मेथड यूज करते हैं अपने Whey Protein आइसोलेट को फिल्टर करने के लिए। देखिए गाइस, जो ये आयन एक्सचेंज वाला मेथड है ना, जिसमें केमिकल का उपयोग होता है Whey Protein को फिल्टर करने के लिए, इससे आपके मसल बिल्डिंग पे, आपके रिकवरी पे, वर्कआउट रिकवरी पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। पर Whey Protein को आप सिर्फ मसल बिल्डिंग के प्रॉपर्टी से मत देखिए, Whey Protein के बहुत सारे और भी अच्छे तत्व हैं, जैसे कि ये आप में इम्यून बूस्ट करता है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आप में ये एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज देता है, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज देता है, आप में कुछ मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन को भी इंक्रीज करता है। तो बहुत सारे जो है प्रोटीन के फ़ायदे होते हैं, Whey Protein के फ़ायदे होते हैं। इसीलिए कोविड के बाद लोगों को प्रोटीन की अहमियत समझ में आई। तो जब भी आप केमिकल मेथड से Whey Protein को फिल्टर करते हैं, आयन एक्सचेंज से फिल्टर करते हैं, तो मसल बिल्डिंग प्रॉपर्टीज तो सेम रहती है, पर उनके जो बाकी एडिशनल जो फीचर्स हैं, जैसे कि इम्यून बूस्टिंग प्रॉपर्टीज मैं आपको बता चुका हूं, ये सब काफ़ी हद तक जो है कम हो जाते हैं। और ये ऑन ने खुद भी अपने एफएक्यू सेक्शन में डिस्क्लोज किया हुआ है कि मसल बिल्डिंग प्रॉपर्टीज़ का जो है केमिकल मेथड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर जिस चीज़ पे फ़र्क पड़ता है वो डिस्क्लोज नहीं किया है, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। ठीक है, बात करते हैं अब इनकी सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं। ऑन में अगर आप लोग को ध्यान होगा तो पहले गोल्डन कलर का स्कूप ऑफर किया जाता था, पर अब कंपनी ट्रांसपेरेंट स्कूप ऑफर करती है और ये चीज़ कंपनी ने अपने इंडिया वेबसाइट के एफएक्यू सेक्शन में भी लिख रखा है। तो इनकी जो स्कूप है वो ट्रांसपेरेंट है, जिसमें ऑन की ब्रांडिंग होती है, और ये हीपिंग स्कूप नहीं है, लेवल स्कूप है। और लेवल स्कूप के हिसाब से कंपनी क्लेम करती है कि इनका सर्विंग साइज 30.4 ग्राम्स का है डबल रिच चॉकलेट का, और जो भी रिजल्ट आया है वो आप मेरे किचन वेइंग स्केल पे देख सकते हैं। देखिए, जो चॉकलेट पीनट बटर है उसका सर्विंग साइज एक्यूरेसी मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता, क्योंकि ये एक्चुअली मेरे से पूरा खाली हो गया है। मैंने काफ़ी पहले मंगवाया था और ये पूरा खाली हो गया है, तो I am so sorry. मैं आपको सर्विंग साइज एक्यूरेसी और mixability Indian manufactured version double rich chocolate की दिखा पाऊंगा। मिक्सेबिलिटी की बात करें तो मिक्सेबिलिटी गाइस इसकी परफेक्ट है, 10 से 15 सेकंड में आपको स्मूथ और लम्फरी शेक मिल जाता है। टेस्ट के बारे में भी बात कर लेते हैं तो देखिए, मैं कभी भी बहुत पहले से, जब से मैंने हेल्थ एंड फिटनेस के प्रति अपना पहला स्टेप रखा है, प्रोटीन सप्लीमेंटेशन लेना चालू किया है, तब से मैं ऑन के दो तीन फ्लेवर्स कंज्यूम कर चुका हूँ और मुझे ऑन के टेस्ट कभी भी नहीं अच्छा लगा। मैं ऑन का फ़ैन नहीं हूँ। और बात करें इनके डबल रिच चॉकलेट फ्लेवर की भी, तो काफ़ी ब्लैंड सा टेस्ट है, मतलब मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। आ, मतलब मैं ऑन का फ़ैन नहीं हूँ। मैंने इनका रॉकी रोड फ्लेवर भी पिया हुआ है, डबल रिच चॉकलेट भी इनका पिया हुआ है, और एक कोई और फ्लेवर मैंने और पिया है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, या चॉकलेट पीनट बटर मेरे पास है, वो भी पिया हुआ है। तो मुझे तीनों फ्लेवर्स अच्छे नहीं लगे। तो फ्लेवर के मामले में मैं हमेशा से ही जो है ऑन से डिसअपॉइंटेड रहा हूँ। एनीवेज, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में भी। तो डबल रिच चॉकलेट जो कि ऑन का सबसे हॉट सेलिंग फ्लेवर है, जो कि अब इंडिया ही बनता है, अगर आप उसके प्राइसिंग की बात करें तो टू एल बी एस, ये टू एल बी एस के बॉक्स में आता है, वन के जी नहीं है, टू एल बी एस मतलब नाइन हंड्रेड एंड सेवन ग्राम्स। और ये मैंने खरीदा था सोर्स ऑफ सप्लीमेंट से, जो कि इंडिया में ऑथोराइज रिटेलर है, इनके पास सर्टिफिकेट है, ऑथोराइज रिटेलर हैं ये ऑन ब्रांड के सप्लीमेंट को बेचने के लिए। तो वहाँ से मुझे पड़ा था three thousand two hundred and ninety nine rupees का, मतलब लगभग आपको ये थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ का पड़ता है। आ, इसमें टोटल आते हैं ट्वेंटी नाइन सर्विंग, पर सर्विंग की कॉस्ट आपको जाती है हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीज़, मतलब हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीज़ में कंपनी आपको जो है twenty four grams flavoured blend protein offer करती है। अब गाइस फाइनली बात कर लेते हैं मेरी N A B L lab test report के बारे में भी। तो जो इनका डबल रिच चॉकलेट फ्लेवर है जो कि इंडिया में बनता है, उसमें जो है एक ग्राम प्रोटीन ज़्यादा पाया गया है मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार। कंपनी क्लेम करती है इनके एक सर्विंग में आपको 24 ग्राम्स प्रोटीन मिलेगा, मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार वो 25 ग्राम्स आया है। और चॉकलेट पीनट बटर में भी जो है ज़्यादा ही प्रोटीन पाया गया है। और वैसे भी ऑन ब्रांड हमेशा से अपनी क्वालिटी पे बहुत ध्यान रखता है, तो प्रोटीन एक्यूरेसी के लेके आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो चॉकलेट पीनट बटर में जो कि इनकी एक सर्विंग साइज है थर्टी थ्री ग्राम्स की, उसमें कंपनी क्लेम करती है ट्वेंटी फोर ग्राम्स प्रोटीन। मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अनुसार आपको ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट ग्राम्स मिलेगा, तो ये भी जो है थोड़ा सा ज़्यादा पाया गया है। तो लैब टेस्ट रिपोर्ट की बात करें तो दोनों का लैब टेस्ट रिपोर्ट जो है फेयर साइड पे है, फेयर क्या अच्छे साइड पे है मैं बोलूँगा, पॉजिटिव साइड पे है। और अब गाइस बात कर लेते हैं पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स के बारे में। पहले नेगेटिव कवर कर देता हूं, आप लोगों को बता देता हूं कि मैं इंटरनेशनल ब्रांड में क्यों ऑप्टिमम न्यूट्रिशन प्रेफर नहीं करता। देखिए, आप लोग सोचते होंगे कि यार ऑप्टिमम न्यूट्रिशन तो बहुत अच्छा ब्रांड है, अपने क्वालिटी के लिए बहुत ही फोकस रहता है, इनफैक्ट इनकी प्रोटीन एक्यूरेसी भी अच्छी रहती है, तो फिर मैं क्यों ऑन नहीं खरीदना पसंद करता हूँ। देखिए, मेरे ओपिनियन में ना तीन ऐसे नेगेटिव हैं जिसकी वजह से मैं ऑन कभी खरीदना पसंद नहीं करता। सबसे पहला नेगेटिव है कि मैं जो है आयन एक्सचेंज यानी कि केमिकल बेस्ड फिल्टर्ड वे नहीं लेता हूँ। और दूसरा मेन रीज़न है मुझे कभी भी ऑन का टेस्ट पसंद नहीं आया। और तीसरा रीज़न ये है कि ऑन जो है इंडिया में manufactured होने के बाद भी अपना जो है प्राइस कम नहीं किया हुआ है, आज भी ये उतने का ही मिलता है। आई थिंक महंगा ही हो गया क्योंकि Whey Protein के दा, दाम बढ़ रहे हैं। पर देखिए इंडिया में जब आप मैन्युफैक्चर करते हैं तो थोड़ा बहुत प्राइसिंग कम कर सकते हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ही सस्ता बेचिए, पर हाँ आप इंटरनेशनल ब्रांड है, बड़े ब्रांड है, पर आप इंडिया में बन रहा है इसलिए थोड़ा बहुत तो आप प्राइसिंग एडवांटेज हमें दें। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा एक दो तीन नेगेटिव लगता है। और रही बात इंडिया में मैन्युफैक्चर्ड की, तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल अगर मैं आपको और दूँ तो वो तो एप्पल का भी ले सकते हैं। एप्पल भी आजकल अपने आईफोन्स इंडिया में बनाने लग गया है, पर तब भी Indian manufactured iPhone US manufactured iPhone से भी महंगे बिक रहे हैं, मतलब उसके भी दाम कम नहीं हुए हैं। तो पता नहीं कंपनीज ऐसा क्यों करती हैं, पर मुझे लगता है इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है तो थोड़ा बहुत प्राइसिंग एडवांटेज जो है मिलना चाहिए, जो चीज़ ऑन के केस में बिल्कुल भी नहीं है। अब गैस कुछ पॉजिटिव के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो दो पॉजिटिव जो आप लोग शायद जानते ही हैं। पहला पॉजिटिव ये है कि ऑन वर्ल्ड लीडर है in terms of whey protein supplementation में। uh, तो ऑन ब्रांड सब लोग वाकिफ़ है, काफ़ी पुराना है, काफ़ी रेप्यूटेड है। दूसरे पॉजिटिव की बात करें, इंडिया में जो कंपनी इसे बनाती है वो भी one of the top contract manufacturing nutraceutical company है, जो कि तिरुपति वेलनेस है, तो वो भी हम पॉजिटिव पे कंसिडर करेंगे। तीसरी लैब टेस्ट रिपोर्ट ऑन है तो प्रोटीन एक्यूरेसी की आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, लैब टेस्ट रिपोर्ट एक्यूरेट ही होगी जो कि आई भी है। और बात कर लेते हैं चौथे पॉजिटिव के बारे में, तो वो है मिक्सेबिलिटी। मिक्सेबिलिटी इसकी अच्छी। तो गाइस ये था आज का वीडियो। आ, बहुत टाइम हो गया इसे डिलीवर करने में। मैंने बहुत टाइम पहले ही अनाउंसमेंट कर दी थी कि मैं on Indian version versus on foreign version का कंपैरिजन करूंगा। बहुत टाइम पहले लैब टेस्ट रिपोर्ट भी करा ली थी, बट काम की वजह से ना मैं वीडियो बना नहीं पाया, तो इसलिए थोड़ा लेट हो गया, माफ़ करिएगा। पर अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लगता होगा तो अपना सपोर्ट दिखाइए, प्यार दिखाइए, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करिए, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिए, और बाकी तो हम मिलते रहेंगे अगले वीडियो में। Till then guys, see you and जय।